मैं एक कहानी सुनाओ बहुत पहले की बात है जब इंडिया का पार्टिशन हुआ था तो सरत के उस पार एक आदमी रहता था उसका नाम था हीरो पार्टिशन की आग ऐसी फैली कि हीरो को अपरे पूरे परिवार के साथ यहां इंडिया आना पड़ा और उसका सारा पैसा, सारी जैदा सब उस तरफ रह गया एक राग में अपना हीरो जीरो बन गया सॉरी सॉरी करेक्शन वो तो हीरो था हीरो जीरो कैसे बन सकता था उसने मेहनत और लगन के साथ काम किया लगडी किमिल में काम किया दुकानों में काम किया, जान लगा दी और धीरे धीरे अपना बिजनस शुरू किया और एक अच्छा सा मकान बनाया और फिर उसका बेटा आया नया हीरो इसने भी मेहनत की बच्चों को पढ़ाया, लिखाया साथ साथ नौकरी भी की, पुराने बिजनस को संभाला और पुराने मकान को और बढ़ा किया और फिर उसका बेटा आया अब ये अपना हीरो है इसने भी मेहनत लगन, एंजिनियरिंग हाँ बोलो, नीचे देखो हसने लगो, रोने लगो एक दिन अपने हीरो को दिल और दुनिया के पीछ में यहां से कोसों दूर एक साथी मिला साथी ने कहा हाई हीरो ने कहा हाल, साथी ने कहा क्या हाल, सबड़िया हीरो ने कहा, I am fine thank you, how are you यार तुम ऐसे क्यों मात करते हो कैसे ऐसे मशीनों की तरह अरे अध्य रुको, कहा जा रहे हो मैं रुक नहीं सकता रुकूंगा तो मर जाओंगा रुकोगे तो मर जाओगे मैं भी इसमें भाग रहा हूँ ओके तो कौन सी रेसे ही है मैं नहीं जानता तुम नहीं जानते कौन सी रेसे तो क्यों भाग रहे हूँ? क्योंकि सम भाग रहे हैं इसलिए मैं भी भाग रहा हूँ